जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 सितंबर, 29 और 30 सितंबर के सिंह राशिफल के बारे में। सितंबर का ये महीना जाते जाते सिंह राशि के लोगों के लिए किस तरह की सौगात देकर जाएगा, किस तरह से ये तीन दिन सिंह राशि के लोगों के लिए खास रहने वाले हैं, क्या खास तिथि, नक्षत्र, योग होंगे इन तीन दिनों में, ग्रह नक्षत्रों की स्थितियां कैसी होंगी, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में हम विस्तार से। आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, हर चीज़ को आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो चलिए जान लेते हैं इन तीन दिनों की तिथि क्या होगी, नक्षत्र क्या होगा, कौन सा ग्रह राशि परिवर्तित करेगा। तो देखिए, 28 सितंबर का जो दिन है ये शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि, घनिष्ठ नक्षत्र, धृति नाम का योग बनेगा, सोमवार का दिन है। इस दिन चंद्रमा सुबह ही मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे और इस दिन रवि योग बनेगा। 29 सितंबर, 28 सितंबर का देखिए एक और एक राशि बड़ा परिवर्तन है। 28 सितंबर को जो हमारे सुखों के स्वामी हैं शुक्रदेव, वो भी राशि परिवर्तित करके सिंह राशि में यानी सूर्य की राशि में प्रवेश कर जाएंगे। तो इसका जो प्रभाव है वो भी आपको देखने को मिलेगा। 29 सितंबर शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, भगवान शिव का दिन है, शतभिषा नक्षत्र, शूल नाम का योग और मंगलवार का दिन है। इस दिन भी चंद्रमा कुंभ राशि में होंगे और सूर्य कन्या राशि में। इस दिन भी रवि योग बनने वाला है और इस दिन बहुत बड़ा परिवर्तन शनि का होने वाला है, क्योंकि इस दिन शनि मार्गी होंगे, शनि सीधी चाल चलना शुरू करेंगे, डायरेक्ट हो जाएंगे शनि। और शनि जब डायरेक्ट होते हैं तो बहुत अच्छे लाभ देना शुरू कर देते हैं। 30 सितंबर शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि, पूर्व भाद्रपद नक्षत्र, गंड नाम का योग और बुधवार का ये दिन है। इस दिन चंद्रमा रात्रि तक कुंभ राशि में रहेंगे और इस दिन रवि योग बनेगा। तो ये जो है ये तीन दिन की ग्रह नक्षत्रों की स्थिति है। और अब हम जानेंगे कि ये जो ग्रह बदलेंगे और ये सितंबर का जो आखिरी तीन दिन है ये किस तरह से आपके लिए व्यतीत होने वाले हैं, किन किन क्षेत्रों में आपको लाभ देंगे, किन किन क्षेत्रों में आपको सावधानी रखनी होगी। तो देखिए, चंद्र राशि पर ही आधारित है और चंद्रमा कुंभ राशि में है। इन ढाई दिनों में सुबह को ही, 28 की सुबह को ही चंद्रमा राशि परिवर्तित कर जाएंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि आपकी जो लव लाइफ है वो कैसी रहेगी, क्योंकि 28 से ही जो शुक्र हैं वो भी राशि परिवर्तित कर रहे हैं और सिंह राशि की लगन में ही आ रहे हैं। तो सिंह राशि की हम बात कर रहे हैं। तो देखिए, ये जो शुरुआती ये जो तीन दिन हैं आपके इस महीने के अंतिम, इसमें आपकी लव लाइफ बहुत ही सुंदर होने वाली है। लव लाइफ में प्रेम संबंध सुखद होंगे, मधुर संबंध रहेंगे, मन प्रफुल्लित रहेगा, वैवाहिक जीवन में सुख शांति बनी रहेगी और एक नया समाचार आपके रिश्ते को और अधिक मजबूत कर देगा। तो ये समय प्रेम संबंध के लिए भी अच्छा है, दाम्पत्य जीवन के लिए भी अच्छा है। वैवाहिक जीवन में इस समय खुशियाँ आपके भरपूर रहेंगी और वैसे भी जो शुक्र हैं वो आपके लिए हर क्षेत्र में सुख शांति लेकर आने वाले हैं। इस दौरान किसी धार्मिक कार्य में भी आप शामिल हो सकते हैं और तो ये जो समय होगा ये प्रेम जीवन के लिए अच्छा है, पारिवारिक जीवन के लिए भी अच्छा समय रहेगा। इसके अलावा ये तीन दिन उन लोगों के लिए बड़े मुनाफे वाले रहेंगे जो साझेदारी में व्यापार करते हैं। व्यापारियों के लिए भी ये समय काफ़ी मुनाफा दिलाने वाला रहेगा। इस दौरान आप अगर किसी कार्य की शुरुआत करना चाहते हैं, कोई शोध का कार्य आप करते हैं, तो उनके लिए बहुत अच्छा समय ये साबित होगा। आपका व्यक्तित्व निखर कर सामने आएगा, एक आकर्षण आप अपने अंदर देखेंगे। इसके अलावा पारिवारिक जीवन में भी इन तीन दिनों में खुशियाँ रहेंगी, पारिवारिक स्थिति भी आपकी अच्छी रहेगी। आपको अपने जो गुरुजन हैं उनका सपोर्ट किसी काम को लेकर ज़रूर मिलेगा। और थोड़ा सा आपको यहाँ ज़रूर ध्यान रखना है कि आवेश में आकर कोई काम करने से आपको बचना है, आवेश में आकर कोई काम नहीं करना है। लेकिन विवाहित जातक इस दौरान देखिए अपने जीवन साथी के साथ किसी रोमांटिक डिनर डेट पर भी जा सकते हैं। ये समय बहुत ही शुभ दाम्पत्य जीवन के लिए रहने वाला है। चंद्रमा आपके सप्तम भाव में है, दाम्पत्य जीवन को सुधार रहे हैं। जो मतभेद चल रहे थे अगर आपसी, उन मतभेदों को समाप्त करेंगे, लेकिन आप प्रयास ज़रूर करें, थोड़े से प्रयास से ही आप अपने हर मतभेद को दूर कर पाएंगे। शुक्र का भी राशि परिवर्तन हुआ है, वो आपके व्यक्तित्व में निखार लाएंगे, आपके व्यक्तित्व को आकर्षण बनाएंगे, आकर्षक बनाएंगे। और देखिए यहाँ उनतीस जो सितंबर का दिन है, इस दिन शनि भी मार्गी हो रहे हैं, जो कि कर्म फलदाता है। और शनि का ये जो प्रभाव है, छठे भाव में हो रहे हैं शनि मार्गी, तो शनि का प्रभाव भी आपके ऊपर यहाँ देखिए देखने को मिलेगा। शनि मार्गी होकर काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स यहाँ देने वाले हैं। इस दौरान जो मानसिक स्थिति जिनकी ठीक नहीं थी, किसी न किसी तरह का तनाव चल रहा था, वो भी इस समय शांति का अनुभव करेंगे। प्रभावशाली लोगों से, महत्वपूर्ण लोगों से आपका परिचय बढ़ेगा, आपका जनसंपर्क बढ़ेगा और सामाजिक गतिविधियों के लिए एक बहुत अच्छा मौका इस समय आपको मिल सकता है। सामाजिक गतिविधियों का हिस्सा आप बनेंगे।
विद्यार्थियों की अगर बात की जाए इन तीन दिनों में तो चंद्रमा की स्थिति आपको मानसिक रूप से स्वस्थ रखेगी और आप मानसिक रूप से स्वस्थ होंगे तो अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगे, अपने टीचर्स की आप हेल्प ले पाएंगे, टीचर्स की हेल्प से आप अपने कामों को अंजाम दे पाएंगे। तो विद्यार्थियों के लिए भी ये जो अंतिम तीन दिन है ये काफ़ी अनुकूल रहने वाले हैं। जो डेली इनकम वाले लोग हैं उनके लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। इस दौरान जो आय है वो ज़रूर बढ़ती हुई आपको दिखाई देगी, यानी पहले की अपेक्षा ज़्यादा आय आपको दिखाई देगी। शुक्र का भी प्रभाव होगा और साथ ही शुक्र आपके खर्चे भी बढ़ाने की योग बना रहा है। अपनी सुख, अपने ऐश्वर्य, अपनी लग्जरी लाइफ के लिए आप कुछ खरीदारी कर सकते हैं, तो खर्चे का योग भी बन रहा है। ऐसे में आपको ऐसी चीज़ों पर खर्चा करना चाहिए जो ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। बेकार के खर्चों को अवॉइड करें और अपने धन को संचित करने का जितना हो सके उतना प्रयास करें। शनि देखिए आपकी कर्म को देख रहे हैं और आप अपने कर्म पर ज़्यादा ध्यान दें इस दौरान। शनि का ये मार्गी होना आपके लिए आपके कर्म को प्रभावित करता है, तो अपने कर्म पर ज़्यादा ध्यान देना है जिससे आप आगे बढ़ सकें, जिससे आप आगे बढ़कर अपने जो सपने हैं उनको पूरा कर सकें। तो इस समय का पूरा लाभ आपको उठाना है। प्रेम संबंध अच्छा है, सुख समृद्धि के संयोग हैं। इसके अलावा किसी नए व्यक्ति के घर में आने के भी शुभ संकेत इस दौरान मिल रहे हैं। कुछ संतान प्राप्ति का योग है, विवाह संबंध के भी इस दौरान योग आपको बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो बड़े ही सुंदर समाचार आपको इस दौरान देखने को मिल सकते हैं, सुनने को मिल सकते हैं। तो समय को एंजॉय करें अच्छे से और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।